सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं TVS Rider की कुछ और नए अपडेट्स के बारे में, जहां पर मैं आपको बताने वाला हूं कि ऑलरेडी इसमें हाल ही में कुछ अपडेट्स आए थे, जहां पर आपको छोटी वाली स्क्रीन से बढ़ करके 5 इंच की TFT screen दे दी गई थी और उसमें भी कुछ ऐसे कनेक्टिविटी ऑप्शन दे दिए गए थे जिससे इस बाइक का जो ओवरऑल जो मैनेजमेंट है वो और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। इस बाइक में जो कनेक्टिविटी की वजह से जो और जो फीचर्स हैं वो भी आपको मिल जाते हैं। लेकिन इसमें एक और नया फीचर, सेफ्टी फीचर इंस्टॉल होने वाला है, जो कि आपको मैं इस वीडियो में बता दूंगा। लेकिन उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस बाइक के स्पेसिफिकेशन के बारे में कि आखिर उसमें कितने चेंजेस आने वाले हैं। तो पहली बात तो यहाँ पर आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं, एक है स्मार्ट एक्स कनेक्ट वाला वेरिएंट और एक है डिस्क वाला वेरिएंट। दोनों ही वेरिएंट में आपको डिस्क ब्रेक फ्रंट में मिल जाती है, लेकिन इन दोनों को नाम अलग इसलिए किया गया क्योंकि एक में 5 इंच की TFT screen है और एक में 2.5 इंच की LCD screen है, जिसकी वजह से इन दोनों ही बाइकों का जो इंस्ट्रक्चर है वो पूरी तरीके से चेंज हो जाता है। कुछ ऐसे पैरामीटर हैं जो आपको स्मार्ट एक्स कनेक्ट में मिल जाते हैं, जैसे कि एम्बिएंट सेंसर, जिसकी वजह से इसकी जो डिस्प्ले है वो अपने आप सेंस करती है कि रोशनी बाहर दुनिया में कितनी है और मुझे कितनी ब्राइटनेस के हिसाब से इसमें डिस्प्ले पर रोशनी प्रोवाइड करनी है। जैसे आपके स्मार्टफोन में होता है, आप ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हो स्क्रीन के, जस्ट वैसा ही कुछ, तो इसे कहते हैं एम्बिएंट सेंसर। दूसरा है यहाँ पर स्मार्ट एक्स कनेक्ट। उसके बाद आपको तीसरा मिल जाता है वॉइस मैनेजमेंट सिस्टम, चौथा आपको मिल जाता है कॉल मैनेजमेंट और पांचवा यहाँ पर आपको नेविगेशन के लिए सिस्टम दे दिया गया है। तो ये जो फीचर मैंने आपको अभी गिना है वो 5 इंच के TFT screen में मिल जाता है, जबकि आपका वो जो 2.5 इंच का रिवर्स LCD है उसमें ये सारे के सारे पाँचों छवों जो भी मैंने आपको बताए वो नहीं मिलते हैं। अब उन बातों के बारे में बात कर लेते हैं जो कि आपको इन दोनों ही ब्रांड में देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको air cooled and oil cooled single cylinder SI engine मिल जाता है, जिसकी पावर की बात की जाए तो 8.37 किलोवाट की पावर मिल जाती है 7500 RPM पर और करीब 11.2 Nm का टॉर्क मिल जाता है 6000 RPM पर। और इस बाइक में आपको 5 स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिलता है। गियर के पैटर्न की बात की जाए तो 1 डाउन और 4 अप वाला सिस्टम आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस बाइक का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो करीब 180 mm है और टोटल वेट इस बाइक का केवल 123 kg है। सस्पेंशन देखा जाए तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फॉक्स मिल जाते हैं, रियर में मोनोशॉक एब्जॉर्बर्स मिल जाता है जो कि 5 स्टेप में एडजस्टेबल है और आप इसे गैस चार्ज सस्पेंशन भी कहते हैं। फ्रंट टायर के साइज की बात की जाए तो 80/117 का फ्रंट टायर और 190/17 का रियर टायर मिलता है। देखो टायर के प्रोफाइल को देखा जाए तो मैं उतना ज़्यादा इसको वो नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छा है। सब कुछ अच्छा होने के बाद भी इसमें 2-3 चीज़ें हैं जो अच्छी नहीं है, जिसमें से एक ये चीज़ कि इसमें टायर बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। डिस्क अगर इसमें दिया गया है तो फ्रंट डिस्क जो है वो 240 mm की है और अगर ड्रम दिया गया है तो वो 130 mm का है। आप कौन सा वेरिएंट फ्रंट में ले रहे हो। उसके बाद रियर में आपको 130 mm का ड्रम मिल जाता है SBT के साथ। बैटरी आपको यहाँ पर लो मेंटेनेंस वाली बैटरी मिल जाती है। हेडलाइट LED की मिल जाती है, टेल लाइट LED की मिल जाती है, जो इसके इंडिकेटर है वो आपको थोड़े से हेलोजन वाले ही मिलते हैं। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी वो 10 लीटर की है। अब दूसरी चीज़ कि मुझे इसमें कौन सी चीज़ ख़राब लगती है तो वो इसका रियर सेक्शन। इसका जो रियर का जो नंबर प्लेट वाला एरिया है, मडगार्ड वाला एरिया है, वो मुझे उतना ज़्यादा यूनिक नहीं लगा। टेल टाइडी इसकी उतनी अच्छे से डिज़ाइन नहीं की है, तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दे दी होती तो बाइक ओवरऑल जो है वो कंप्लीट हो गई होती। अब यहाँ पर नया क्या चेंज होकर के आ रहा है तो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें जो अपग्रेड होकर के आ रहा है वो है इसमें फ्रंट में ABS, जिसकी वजह से इसकी जो ब्रेकिंग की डिस्टेंस है वो कम हो जाएगी, आपकी सेफ्टी बढ़ जाएगी। और जो गिट्टी पर, मिट्टी पर या पानी पर फिसलन वाली जगह पर आपकी बाइक स्किड करती थी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्किड करती थी, टायर इसके बहुत ज़्यादा पतले हैं फ्रंट में, इसकी वजह से ये स्किड बहुत ज़्यादा करती थी, इसकी वजह से इसमें फ्रंट में अब आपको ABS देखने को मिल जाता है। अब ABS मिल जाने के बाद इस बाइक का जो प्राइस है डेफिनेटली वो थोड़ा सा तो बढ़ जाएगा। ऑलरेडी ये वाला वेरिएंट करीब 99,990 रुपये का पड़ रहा है, यानी कि ऑलमोस्ट 1 लाख रुपए का पड़ रहा है। तो जैसे ही इसमें ABS वाला वेरिएंट आपको मिलने लग जाएगा, तुरंत इस बाइक का जो प्राइस है वो करीब 6 से 7 हज़ार रुपये बढ़ जाएंगे। कुछ और भी छोटे मोटे फीचर्स आने वाले हैं, क्योंकि विनाइल के स्टिकर भी इसमें कुछ ऐसे चेंज हो जाएंगे कि बाइक को जो है थोड़ा सा आप अलग हट करके ला सकते हो। सो दोस्तों, आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी जल्दी से नीचे कमेंट बता देना। भाई वीडियो अच्छी लगी ये लाइक जरूर कर देना। चलिए मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग सी वीडियो में, तब तक यार प्लीज़ ख्याल रखना अपना और अपनी सभी Bikes का। Bye bye.